नमस्कार दोस्तों, मैं प्रदीप दुबे। आज हम आपको इस video में बताने वाले हैं, अगर आपके पास कोर्ट से या बैंक या कंपनी की तरफ से अगर कोई Legal Notice आता है या सम्मेलन आता है तो क्या आपको उसे रिसीव करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, और इसे अगर आप रिसीव नहीं करते हैं तो क्या आपको दिक्कत होगा, अगर आप रिसीव भी कर लेते हैं तो क्या आपको रिप्लाई करना ज़रूरी है। आज हम इसके बारे में पूरी जानकारी बताने वाले हैं। मेरा आपसे रिक्वेस्ट है, आप इस video को शुरू से लेके अंत तक वॉच करना। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, Legal Notice तब आता है जब आपका कोई कानूनी प्रक्रिया, जैसे आपने कोई लोन लिया है, कोई डिफ़ॉल्ट किया है, या आपका कोई ज़मीन का मैटर है, या आपका चेक बाउंस हुआ है, तरह तरह के माध्यम से आपके पास नोटिस आते हैं। अब यहाँ पे कुछ लोग के मन में ये सवाल रहता है कि हमें Legal Notice रिसीव अगर नहीं करेंगे या कर लेंगे या करके रिप्लाई नहीं करेंगे तो हमें दिक्कत होगा। तो पहले हम आपको थोड़ा सा समझा के बताएंगे, पहले आप मेरे सारी बातों को अच्छे से नोट कीजिएगा। दोस्तों देखिए, आपके पास जब भी Legal Notice आएगा तो बाई पोस्ट आएगा, बाई ईमेल आएगा, व्हाट्सएप पे आएगा, जो कि इसका मान्य होता है। और जब भी आपके पास आता है तो पहली गलती आपको ये नहीं करनी है कि आपको उस नोटिस को, ऐसा नहीं है कि आपका नोटिस अगर आया है तो आप उसे रिसीव ही ना करें, हमेशा उसे रिसीव करें, क्योंकि रिसीव करने से आपको सबसे बड़ा बेनिफिट ये है, आप जान सकते हैं कि इसमें क्या चीज़ हमारे नाम का है, क्या लिखा है और हमारे खिलाफ क्या साजिश हो रही है और उसमें क्या डिटेल्स है, इससे आपको मालूम पड़ेगा, जिससे आपका जो मैटर है ये आप उसे और गंभीर रूप से देख सकते हैं और आपको दिक्कत भी नहीं हो सकता है। तो हमेशा आप कोई भी नोटिस अगर आपके पास आए, चाहे वो कोर्ट या बैंक या कंपनी से आए या छोटी ही नोटिस क्यों ना आए, हमेशा आप उसे रिसीव करने की कोशिश करें। अब सवाल यहाँ पे ये है कि फर्जी और अनफर्जी, जैसे कि आपका फर्जी Legal Notice और आपका रियल Legal Notice, दोनों में क्या डिफरेंस है, अगर फर्जी है तो कैसे पता करें। दोस्तों अगर आपका फर्जी नोटिस रहेगा तो हमेशा आप उसके ऊपर कॉर्नर में देखेंगे तो वहाँ पे ओनली नेम रहेंगे, आपका जिसने भेजा है उनका नाम रहेगा, नीचे उनका मोबाइल नंबर दिया रहेगा, ईमेल आईडी रहेगा। बट जो रियल आपका Legal Notice रहेगा वहाँ पे एक रेफरेंस नंबर रहेगा, जैसे बोलते हैं कि जिस तरह आपका बैंक में ट्रांजैक्शन आईडी होता है वैसे एक नंबर होता है जो कि हर नोटिस में रहता है, बट कभी-कभी फर्जी नोटिस में ये आपका डाला जाता है। उससे आप ट्रैक कर सकते हैं कि किस थ्रू से आया है, किस कंपनी से आया है। क्योंकि देखो Legal Notice हमेशा अगर पीडीएफ में आता है तो ये कंपनी से ही आती है, और उनका एक साइट रहता है जो कि वहाँ से लोग जो है अपना पीडीएफ बनाकर भेजते हैं। तो आप इसको वेरिफिकेशन करने के लिए, चेक करने के लिए आप नीचे देखेंगे तो आपको ईमेल आईडी और सब कुछ लिखा रहेगा, पूरा एड्रेस पता रहेगा और वहाँ पे ऊपर देखोगे तो वहाँ पे आपको जो है पूरा डिटेल्स बताया रहेगा। तो इसकी एक पहचान होती है। बाकी फर्जी में भी आजकल लोग ऐसा बनाकर दे रहे हैं। तो इस तरीके से आपको ये सब गलतियाँ नहीं करनी है और आपको नोटिस को रिसीव कर लेना है। दोस्तों मैं आपको बता दूँ, Legal notice कभी भी आपके पास अगर आता है, अगर आप उसे रिसीव कर लिए, अगर आप उसे रिप्लाई नहीं कर रहे हैं तो आपको डरना नहीं है। अगर आप रिप्लाई नहीं करते हैं तो कोई अपराध नहीं है, बट अगर आपका कोई ऐसा मैटर है, चेक बाउंस का मैटर है, कोई व्यापारी व्यापारी आप पर क्लेम किया है कि चेक बाउंस हुआ है, पैसा नहीं दे रहे हैं, कोई और मैटर है, तो इस हाल में आपको रिप्लाई करना ज़रूरी है। और अगर आपका कोई और मैटर है तो आप नहीं करेंगे तब भी चलेगा, बट Legal Notice से आपको कभी नहीं डरना है। एक प्रकार का लेटर होता है, कानूनी लेटर, जो कि ओनली आपके पास इसलिए आता है कि सामने वाला पर्सन आपको ये जारी कर रहा है कि हम आपको कानून कानूनन रूप से आपको ये सूचित करना चाहते हैं कि आप हमारे इसका पालन करते हुए आप इसको, जो भी इसके रूल हैं, आप इसके अंडर में रह के आप इसका समाधान करें। इसका ये मतलब होता है। काफ़ी लोग तो डर जाते हैं, नोटिस पाते ही खाना पीना छोड़ देते हैं, टेंशन में हो जाते हैं, बोलते हैं अब तो मुझे जेल होगी, फांसी होगी। दोस्तों ऐसा कुछ नहीं है, कभी भी नोटिस से डरना नहीं चाहिए। अब यहाँ पे सवाल ये आ गया है, कोई कंपनी आपको, कोई बैंक कितनी बार नोटिस आपको दे सकता है। दोस्तों देखिए, नोटिस आपके अलग-अलग तरह के होते हैं। पहले कोई कंपनी आपको ओनली Demand Notice भेजता है। डिमांड का मतलब है कि जो भी आपसे उनके बीच में समझौता था, जो भी एग्रीमेंट था, उसके अन-, उसके तहत आप रहकर उस चीज़ को फॉलो करो और उस चीज़ को आप जो है पूरी तरीके से मत बिगाड़ करो, समझौता करो। जब आपके पास एक नोटिस आया, आपने कोई रिप्लाई नहीं किया, तो कंपनी या बैंक या दोबारा आपको भेजेंगे, तिबारा भेज सकते हैं। जब वो जान जाएंगे कि अब इस मैटर में दम नहीं रहा, वो क्लोज कर देंगे। अगर मैटर सीरियस है, जो समझ जाओ कि बहुत बड़ा सीरियस मैटर है, बहुत बड़ी अमाउंट है, तो उस हाल में कोर्ट से सम्मेलन भी आपके पास भिजवा सकते हैं। उस हाल में आपको हाजिर तो होना ही पड़ेगा। अगर आप नहीं जाते हैं तो वहाँ पे, अ, आपके पास फिर से आएगा, दो से तीन बार आएगा। अगर आप फिर भी नहीं इस चीज़ का पालन करते हैं, कोर्ट सम्मेलन या कोर्ट नोटिस का, तो फिर आपके पास कोर्ट की तरफ से वारंट जारी हो सकता है। दोस्तों कभी भी अगर आपके पास कोर्ट से नोटिस आता है तो आपको हमेशा उस चीज़ का पालन करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि कोर्ट, अ, आपके, अ, पास इसलिए भेजेगा क्योंकि अगर कोई मैटर गंभीर रहता है तभी आता है और उसका पालन करने का अधिकार सबको बनता है। तो याद रखना, ये सब गलतियाँ आपको नहीं करनी है और अगर आप ये सब गलतियाँ कर जाते हैं तो शायद आपको दिक्कत हो सकती है। बाकी मोबाइल छोटी मोटी ये सब कंपनियों से आपको कभी नहीं डरना है। कोर्ट की नोटिस जो होती है उसकी एक अलग पहचान होती है और हमेशा वो बाई पोस्ट ही आता है।
और उसमें कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिसे पढ़ने के बाद आपको मालूम पड़ भी जाता है कि ये कोर्ट से ही है और एक रियल है। फर्जी की बात अलग होती है, रियल की बात अलग होती है। तो मैं आपसे हमेशा रिक्वेस्ट करूँगा, कभी आपको ये सब गलतियाँ नहीं करनी है और हमेशा जो है आपको किसी भी नोटिस से नहीं डरना है। नोटिस रिसीव हो जाने के बाद कभी अगर आप पास आता है, सबसे पहले अगर आपको डर लगता है, आपको टेंशन होता है या आपको अगर समझ में नहीं आता है तो किसी भी एक वकील से बात करें। पहले उस नोटिस को दिखाएं क्या ये रियल है या फेक है। आप उसके ऑफिशियल साइट पे जाके नंबर डाल के आप वहाँ पे ट्रैक कर सकते हैं। रियल होगा तो वहाँ पे सब कुछ शो करेगा। नोटिस कब इशू हुआ है, कब आया है, कब बाई पोस्ट किया गया था, सब कुछ वहाँ पे डिटेल्स रहेगा। फर्जी रहेगा तो कोई भी वहाँ पे इंफॉर्मेशन नहीं रहेगा। तो ये सब चीज़ें आपको सावधानी बरतनी है, कभी आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। कोई कंपनी कभी भी आपको बिना वजह का आप पर क्लेम नहीं कर सकती है। अगर ज़्यादा कोई प्रॉब्लम है तभी कंपनी आपके ऊपर क्लेम कर सकती है। बट लोन अनसिक्योर लोन में कभी दिक्कत नहीं होता है। सिर्फ आपके पास इसलिए नोटिस आता है कि आप उसका पालन करो और पेमेंट करो। अगर आपकी मैटर गंभीर है, अगर आपका मैटर कोई ऐसा है तो कोई भी कंपनी आपको कोर्ट में ले जाने से इसलिए सोचती है कि मैटर लंबा जाता है और इतना टाइम किसके पास है। तो यही होता है फुल फॉर्म नोटिस का, जो मैं आपको इस video में लीगल तरीके से बताया हूँ। तो शायद आपको इस video से जानकारी मिल चुकी होगी और आपके मन में अगर इसके बारे में कुछ भी सवाल है तो आप मुझसे ज़रूर पूछना, मैं रिप्लाई देने की कोशिश करूँगा। कोई ऐसी अगर मैटर आपका है कोर्ट रिलेटेड या फिर नोटिस रिलेटिव तो आप मुझे ज़रूर ईमेल करना, पूरा सपोर्ट करूँगा। video कैसा लगा इसे लाइक कर देना, शेयर कर देना, आपके मन में क्या ख्याल है कमेंट करना। फिर मिलेंगे नए video के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।